हाई फ्रेंड आप सबका स्वागत है हमारे किचन में आज हम बनाने चाह रहे हैं कुरूत दाल और चने दाल की बड़ा यहां पर हमने एक कप चना और एक कप कुरूत का दाल को भीगा लिया था तिन चार घंटे भीगा लिये थे और पानी से धोकर हम इसको मिक्सी के जार में पीशेंगे यहां पीश कर इसका पेष्ट बना लेंगे और हमने दो प्याज दो मिर्च और कड़ी पत्ता लिया है इसको हम सब चीजों को डोलेंगे पानी में और प्याज को बारी कट कर देंगे चोटा चोटा पीश कर देंगे और हरी मिर्च को पीच में से काट कर चोटा चोटा पीश कर लेंगे और कड़ी पत्ता के पत्ते को निकाल देंगे उसके पत्ते को निकाल देंगे यहां हम सब चीजों को थोड़ा तयार कर लिए हैं और दाल के पेश्टे में थोड़ा से हल्दी आधा चम्मच मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक और अजवाइन हाथ में मसल के डाल देंगे यहां कटे हुए सब चीजों को डाल देंगे और सब चीजों को मिक्स करेंगे और सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अच्छी से मिक्स करेंगे यहां पर हमने गैस को अन कर लिया है और हाथ में पानी लगा कर दाल के पेश्टे को चोटा से लोई करके प्रेश करेंगे और उसके बीच में कोल कर देंगे और हमने गैस को जला कर तरह रखके तेल गरम कर लिया है और उसमें डाल के बड़े को अडालेंगे तेल में थोड़ा हलका सब पब जाये तो पुलेड़ देंगे और सब को लटके ब्रहन पुलेड़ का पकार देंगे लोह हमारा तयार है बड़ा आईए और इंज्जाइ करिए वीडियो पसंदा है तो लाइक सब्सक्राइब और सेयर करिएगा फट्राइब लाइ्ग याज पस्ते है तो लाइक सब्सक्राइब पस्तों अबोले लाइक सब्सक्राइब और दोचाजाब डेक खिलते हैं यह हमारा ऊतफ़ा रहता है था एहता है झाल झाल